jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand में मैट्रिक इंटर की परीक्षा की तिथि की घोषणा 10 फरवरी तक। Jharkhand में मैट्रिक और इंटर की परीक्षा की तारीख अगले माह 10 फरवरी तक घोषित कर दी जाएगी। बता दें Jharkhand एकेडमिक काउंसिल यानी जैक के अध्यक्ष की नियुक्ति के बाद इन दोनों परीक्षाओं की तैयारी शुरू कर दी गई है। जानकारी के अनुसार परीक्षा के प्रारूप में बदलाव को लेकर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा प्रस्ताव को अंतिम रूप से दिया जा रहा है। फरवरी के पहले सप्ताह में इस पर अंतिम निर्णय लिए जाने की संभावना जताई गई है। बता दें नई प्रस्ताव में प्रश्न पत्र के पैटर्न में कोई बदलाव नहीं किया जाएगा। वहीं Jharkhand में अब मैट्रिक और इंटर की परीक्षा एक ही बार ली जाएगी, लेकिन दोनों टर्म की परीक्षा ली जाएगी। बता दें परीक्षा मार्च के अंतिम या अप्रैल के पहले सप्ताह में शुरू होने की संभावना जताई जा रही है। 10 फरवरी से पहले इसकी घोषणा कर दी जाएगी। चीन के वैज्ञानिकों ने दी नए कोरोना वायरस नियोको की चेतावनी। वुहान के वैज्ञानिकों ने नए प्रकार के कोरोना वायरस नियोको की चेतावनी दी है। बता दें वैज्ञानिकों ने लोगों को चेताया है कि यह तेजी से लोगों में फैलता है और मृत्यु का कारण बनता है। बता दें वैज्ञानिकों ने नए कोरोना वायरस का पता लगाया है जो लोगों को तेजी से अपना शिकार बनाता है और हर तीसरे संक्रमित में से एक की मौत का कारण बनाता है। रूसी समाचार ही एक रिपोर्ट के अनुसार चीन के वुहान के वैज्ञानिकों ने 2019 में पहली बार कोविड 19 वायरस की खोज की थी। दक्षिण अफ्रीका में एक नए प्रकार के कोरोना वायरस नियोको की चेतावनी दी है, जिसे उच्च मृत्यु और संचरण दर कहा जाता है। Jharkhand में कोरोना संक्रमितों की संख्या 1000 से कम। रिम्स में इलाजरत चार वृद्ध कोरोना संक्रमितों की मौत हुई है। बता दें शुक्रवार को Ranchi के रिम्स में इलाजरत चार वृद्ध कोरोना संक्रमित की मौत की खबर आई है। इस तरह से राज्य में कोरोना संक्रमण से अब तक बावन सौ इक्यानवे लोगों की मौत हो गई है। वर्तमान में एक्टिव केस बारह हजार छिहत्तर है। बता दें कोरोना संक्रमित चार वृद्ध की मौत शुक्रवार को रिम्स में इलाज के दौरान हुई। इसमें दो Ranchi से, एक गुमला और एक कोडरमा जिले के निवासी थे। इसमें तीन का कोविड आईसीयू और एक का सेंट्रल इमरजेंसी में चल रहा था। बता दें गुरुवार को भी राज्य में पाँच लोगों की मौत कोरोना वायरस से हुई थी। Jharkhand में गुरुवार को आठ हज़ार बानवे नए संक्रमित मिले। Jharkhand में गुरुवार को आठ हज़ार बानवे नए संक्रमित मिले हैं, जो बोकारो से सत्रह, चतरा से आठ, देवघर से इक्यावन, धनबाद बारह, dumka एक सौ पाँच, पूर्वी सिंहभूम दो सौ अड़तालीस, गढ़वा आठ, गिरिडीह दो, गोड्डा चौंतीस, गुमला बत्तीस, हजारीबाग सात, जामताड़ा जीरो, खूंटी जीरो, कोडरमा चौंतीस, लातेहार चार, लोहरदगा तीन, पाकुड़ चार, पलामू आठ, रामगढ़ चार, Ranchi एक सौ आठ, साहिबगंज चौबीस, सरायकेला चार, सिमडेगा एक सौ सत्ताईस और पश्चिमी सिंहभूम से चौंसठ मरीज मिले हैं।
इंजीनियरिंग कॉलेजों में नामांकन के लिए तीसरी काउंसलिंग की तिथि जारी। Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद ने इंजीनियरिंग और पॉलिटेक्निक कॉलेजों में नामांकन के लिए तीसरी काउंसलिंग की तिथि तय की है। बता दें, इंजीनियरिंग में नामांकन के लिए ऑनलाइन फॉर्म 30 जनवरी तक जमा होंगे। वहीं स्टेट मेरिट लिस्ट 2 फरवरी को जारी होगा। फाइनल मेरिट लिस्ट 4 फरवरी को जारी किया जाएगा। बता दें, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन व चॉइस सीट फिलिंग की तिथि 6 फरवरी और अंतिम तिथि 10 फरवरी रखी गई है। अलॉटमेंट लेटर 14 से 19 फरवरी तक जारी किया जाएगा। Jharkhand में जल्द दौड़ेगी 200 इलेक्ट्रॉनिक बसें। राजधानी के किस रूट में कितनी बसें की जरूरत है, इसके लिए नगर निगम शीघ्र सर्वे कराएगा। बता दें, बसों के परिचालन की रूट मैपिंग की जाएगी ताकि क्षेत्र के हिसाब से यात्रियों की संख्या का आकलन किया जा सके। सर्वे के बाद निगम 200 इलेक्ट्रिक बसों की खरीद करेगा। इसे राजधानी के विभिन्न रूटों पर चलाया जाएगा। बता दें, राजधानी में फिलहाल 25 से 30 बसों का परिचालन हो रहा है। Jharkhand में स्वास्थ्य बीमा योजना अगले माह से हो सकता है बंद। राज्य में फरवरी से स्वास्थ्य बीमा योजना के बंद होने का खतरा पैदा हो गया है। बता दें, यह स्थिति बीमा कंपनी चुनने के लिए खुल चुके टेंडर में निजी कंपनियों को शामिल करने के मुद्दे पर छिड़ी विभागीय जंग की वजह से पैदा हुई है। बता दें, बीमा कंपनी चुनने के लिए टेंडर का टेक्निकल बिल्ड खुल चुका है। मंत्री बन्ना गुप्ता ने इस टेंडर में निजी बीमा कंपनियों को शामिल करने के लिए टेंडर प्रक्रिया स्थगित कर दी है। टेंडर के बीच में नियम को नहीं बदला जा सकता, इसलिए विभाग इसे नियम विरुद्ध मान रहा है। वहीं जासस के कार्यकारी निदेशक टेंडर प्रक्रिया में निजी कंपनियों को शामिल करने के लिए कैबिनेट से अनुमोदन लेने के लिए विभाग को पत्र लिख रहे हैं। बजट गोष्ठी पर सीएम का केंद्र पर निशाना। मुख्यमंत्री hemant सोरेन ने कहा कि आदिवासी बहुल Jharkhand अलग तरह का राज्य है। राज्य की 40% अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लोगों को यहाँ के बैंक सहयोग नहीं करते। ऑनलाइन और कैशलेस का दौर परिस्थितियों को और कठिन बना देता है। कई बार विकास कार्य केंद्र और राज्य सरकार के संयुक्त प्रयास से होता है। राज्य को इससे कई तरह की रुकावटों का सामना करना पड़ता है। कई तरह के मामलों में केंद्र सरकार से अपेक्षित सहयोग नहीं मिलता। मुख्यमंत्री वित्त विभाग द्वारा आयोजित बजट गोष्ठी को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि प्राकृतिक संसाधन में अव्वल होने के बाद भी राज्य आर्थिक संसाधनों में कमजोर है। कोविड नाइन्टीन महामारी से भी हम जैसे राज्य प्रभावित हुए हैं। डीवीसी आज रात से नहीं करेगा बिजली कटौती। शुक्रवार रात 12 बजे से डीवीसी अपने कमांड एरिया में निर्बाध रूप से बिजली की आपूर्ति करेगा। बता दें, डीवीसी द्वारा की जा रही 12 से 14 घंटे की लोड शेडिंग अब नहीं की जाएगी। ये सहमति Jharkhand सरकार व डीवीसी के बीच Ranchi स्थित प्रोजेक्ट भवन में आयोजित बैठक में शुक्रवार को बनी। बता दें, बैठक में Jharkhand सरकार की ओर से शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो, वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव, ऊर्जा सचिव अविनाश कुमार, जल संसाधन विभाग के सचिव प्रशांत कुमार, Jharkhand बिजली वितरण निगम के एमडी के अलावा कई अधिकारी शामिल रहे। वहीं डीवीसी की ओर से DVC chairman RN Singh, सेक्रेटरी व डीवीसी के अन्य विभागों के वरीय अधिकारी मौजूद थे। नाबालिग का अपहरण कर दुष्कर्म करने के आरोपी को आजीवन कारावास। नाबालिग का अपहरण कर दुष्कर्म करने वाले दो आरोपियों को Lohardaga civil court ADJ one Akhilesh Kumar Tiwari की अदालत ने आजीवन कारावास की सजा सुनाई है। बता दें, कोर्ट ने साल 2019 के मामले में Ranchi जिले के मोराबादी पुराना बाजार निवासी शिवेश कुजूर के पुत्र शशिकांत कुजूर व मोराबादी के रामेश्वर राय के पुत्र प्रकाश कुमार को सजा सुनाई है। भंडरा थाना कांड संख्या तैंतीस दो हज़ार उन्नीस व पोक्सो केस नंबर पच्चीस दो हज़ार उन्नीस के इस मामले में अभियुक्तों को सजा के अलावा चालीस हजार रुपया जुर्माना भी देना होगा। गुमला में टीबी मरीजों का होगा सर्वे। जिला स्वास्थ्य विभाग गुमला की बैठक गुरुवार को उपायुक्त शिशिर कुमार सिन्हा की अध्यक्षता में आईटीडीए भवन में हुई। बैठक में उपायुक्त ने आयुष्मान भारत योजना की समीक्षा करते हुए जिले के गरीब व वंचित परिवारों को योजना का अधिकाधिक लाभ दिलाने पर जोर दिया। उन्होंने आयुष्मान भारत योजना के तहत सूचीबद्ध बीमारियों की सूचना जानकारी सूची प्रतिवेदन करने एवं स्वास्थ्य विभाग द्वारा संचालित सभी योजनाओं का विस्तृत प्रतिवेदन उपलब्ध कराने का निर्देश दिया। Jharkhand में भीषण सड़क हादसा, चार की मौत। Jharkhand के हजारीबाग जिले में भीषण सड़क हादसा हुआ है। बता दें, इसमें चार लोगों की मौत हो गई है, एक व्यक्ति घायल है, इसकी हालात खतरे से बाहर है। बताया जा रहा है कि कार सवार लोग शादी समारोह में शामिल होने जा रहे थे, तभी इनकी कार बिजली पोल से टकरा गई थी, इससे सड़क दुर्घटना हो गई। बता दें, राहगीरों ने सड़क हादसे की जानकारी ग्रामीणों को दी, इसके बाद पुलिस मौके पर पहुंची। राम मंदिर के निर्माण में जाएगा Jharkhand से 27 टन तांबा। घाटशिला में निर्मित तांबे का उपयोग अयोध्या में बन रहे भव्य राम मंदिर निर्माण में होगा। बता दें, मऊ भंडार आईसीसी कारखाना से 27 टन तांबा की मांग की गई है। एलएनटी कंपनी से डिमांड ऑर्डर आईसीसी कंपनी को मिल चुका है। बता दें, फरवरी माह से आईसीसी कंपनी में निर्मित तांबा को कटिंग कर अयोध्या भेजने की तैयारी शुरू होगी। भाकपा माओवादी को विस्फोटक सप्लाई करने वाले तीन गिरफ्तार। नक्सलियों के प्रतिरोध दिवस के दौरान दो बड़ी घटनाओं को अंजाम देने और फिर बिहार Jharkhand बंद के पहले ही दिन रेलवे पटरी को विस्फोट कर उड़ाए जाने के मामले में Jharkhand की गिरिडीह पुलिस को अहम सफलता हाथ लगी है। बता दें, पुलिस ने नक्सलियों तक विस्फोटक पदार्थ की आपूर्ति करने वाले तीन नक्सलियों को गिरफ्तार किया है। उन्होंने बताया कि भाकपा माओवादी के प्रतिरोध दिवस के दौरान जो भी घटनाएं हुई है उसमें इन्हीं लोगों के द्वारा विस्फोटक पदार्थ की आपूर्ति की गई थी। ज्ञानोदय योजना में Ranchi के चौवालीस विद्यालय का चयन। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग Jharkhand सरकार ने ज्ञानोदय योजना के तहत राजकीय प्रारंभिक विद्यालय में पुस्तकालय निर्माण मद में कुल दस करोड़ पैंतीस लाख रुपए की स्वीकृति दी है। बता दें, विभाग के सचिव राजेश कुमार शर्मा ने पत्र जारी करते हुए कहा कि विभाग द्वारा किए गए आंतरिक सर्वे और प्रथम जैसी संस्था द्वारा असर सर्वेक्षण में यह बात सामने आई है कि राज्य के विद्यार्थियों में पढ़ने की आदत विकसित की जाए। शिक्षा मंत्रालय केंद्र सरकार द्वारा भी अगले पाँच वर्षों में पढ़ने की आदत विकसित करने के लिए रीडिंग कैंपेन चलाने के लिए दिशा निर्देश जारी किया है। बता दें, इस योजना के तहत दो प्रकार की गतिविधियां की जाएगी, जिसमें एक हज़ार स्कूल में किताब रखने की अलमारी दी जाएगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.